ग्यान दे ट्रेजर में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे अमलतास से आप अपने शुक्रानों की संख्या को कहते बढ़ा सकते हैं शुक्रानों बढ़ाने की छमता होती हैं अमलतास में अमलतास के लटके होए पीले फूलों के गुछे पेडों पर दिखाई देते हैं और ठंड के आते-ाते लंबी-लंबी काली फल्नियां उनके पेडों पर लजज जाती हैं यह सड़क के किनारे बोता आयार देखे जा सकते हैं लोग अक्सर इसे सजावट वाले पेड के तौर पर लगाते हैं पार्कों में, उद्दानों में, सडकों के सौन्दे करन के लिए लगाए जाते हैं इस पेड के सभी अंग और सधिय गुनों से भगूर है लेकिन अग्यानतावस लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं आयुवेड में इस बिछ के सब भाग और सीदी में काम नहीं आते हैं इसके पत्ते, मल को ढिला और कफ को दूर करते हैं और फूल, कफ और पित को नस्ट करते हैं तता फल्ली और उसमे का गुदा पित निवारक, कफ नाशक, विरेचक तता वात नाशक है। फल्ली के गुद्दे का हमासे के उपर मृदू प्रवाव ही होता है। इसलिए दुर्वर मनश्यों तता गर्वती इस्तुरियों को भी विरेचक औसली के रूप में दिया जा सकता है। इसे राजस्थानी में किर्माला भी कहता है। इसके फूल भी बहुत सारे स्वास्थ बर्दग दुन होते हैं फूलों के अंदर। अमलतास के फूल प्रजनन पर्णाई को उम्नत करने के साथ सुप्राणों की संग्या को बढ़ाने और स्वस्थ करने में काफी हल्पूल होता है। चता यह नपून सकता और इरेक्टाइल डिस्वंक्शन की बिमारी को ठीक करने में भी सहायव होता है। अमलतास में टेरो गूस प्रमी नाम का यौगिक होता है जो शुक्राणों को स्वस्थ करने और संग्या को बढ़ाने में मदद करता है। यह यौगिक सेक्स जीवन को बहतर बनाने में और काम वासना को बढ़ाने में मदद करता है। अब इसे प्रियोग कैसे किया जाता हूं मैं आपको बताता हूं अमलतास के ताजे फूल लीजिए 20 ग्राम दूद्ध 250 ग्राम और चीनी दो चम्मच छोटी लैची दो पीस लेना है आपको कुटी वी दूद्ध 250 ग्राम दूद्ध में 20 ग्राम अम्रतास के फूल डालकर धीमी आचे में उबाले और जब 20 मिनट हो जाए तो इसमें कुटी वी लैची पाउड़े डाले जब थोड़ा गाड़ा होने लगे तो दो चम्मच मेली लाले चीनी मिला ले इसके बाद से उतारकर हम्यवाद